बंग भंग के खिलाफ हुए आंदोलन के कारण सारे देश में एक बार फिर जबरदस्त राष्ट्रिये चेतना जागरित हो उठी थी लोगों में नया उत्साह और जोश आया वंदे मातरम, युगांतर और संध्या नामक समाचार पत्रों ने इस आंदोलन को काफी ताकत दी वंदे मातरम में प्रकाशित अर्विंद घोश के लेखों का बड़ा गहरा प्रभाव पड़ता था उनके जोशीले लेखों से सरकार बहुत परिशान हो रही थी दूसरी ओर वारिंद्र कुमार घोश और भूपेंद्रनाथ दत द्वारा प्रकाशित युगांतर भी इतना लोकप्रिय था कि उसकी प्रतियां हाथों हाथ बिग जाते थी वारिंद्र कुमार घोष अर्विंद घोष के भाई थे और उनमें बश्पन से ही देश प्रेम के बीज अंकुरित हो चुके थे किन्तु वे पल्लवित हुए सन 1902 में जब वो कलकत्ता आए उस समय जगा जगा अनुशीलन समितियां स्वदेशी का प्रचार कर रही थी पर सरकार ने इन समितियों को दबाना शुरू कर दिया वारिंद्र कुमार घोष ने बंगाल में घूम घूम कर अनुभव किया कि इस प्रकार की समितियों से काम नहीं चलने वाला जरूरत इस बात की है कि विदेशी सरकार के खिलाफ राशनेतिक शर्यंत्र आयोचित किया जाए वंदे मातरम में जोशीले लेख लिखने के लिए अरविंद घोष को गिरफतार कर लिया गया लेकिन इस बात के कोई प्रमाण न थे कि उसके संपादक अरविंद घोषी है प्रिटिश सरकार ने विपिन चंदरपाल को अदालत में बुलवाया क्यूंकि उनके बारे में ये मशूर था कि वे सच के अलावा कुछ नहीं कहते जब अदालत में उनसे ये पूछा गया कि वंदे मातरम के संपादक कौन है तो उन्होंने कहा मैं विदेशी सरकार के सामने गवाही नहीं देना चाहता आखिर प्रमाणों के अभाव में सरकार ने अरविंद घोष को मुक्त कर दिया लेकिन अदालत में गवाही ना देना जुर्म माना गया और विपिन चंद्रपाल को छे महिने कैद की सजा दे दी गई सन 1907 तक स्वदेशी और बहिशकार आंदोलन पूरे जोरों पर सारे देश में फैल चुका था विदेशी माल की होलियां चलाई जाने लगी लोकमाने तिलक ने घुशना की कि उनके दल को सरकार के नीतियों पर कोई विश्वास नहीं है मैं अपने ही घर की चावी चाहता हूँ सतंत्रता हमारा जन्रसिद्ध दिकार है उधर ब्रिटन में भारत मंत्री का स्थान लिब्रिल पार्टी के जॉन मौरले ने ले लिया था भारत में लौट कर्जन के स्थान पर लौट मिंटो ने वोईस राय कपत समभल लिया था मौरले और मिंटो दोनों का विचार था कि भारत की अशान्ती को दबाने के लिए केवल बल प्रयोक से काम नहीं चलेगा ये भी जरूरी है कि सुरंद्रनाद बैनर जी, मोतिलाल खोश और गोखले जैसे नेताओं से भी संपर्ख रखा जाए ये सब कॉंग्रेस के नरम दल के नेता थे, लेकिन गरम दल के नेता कुछ कम प्रभाव शाली न थे, तिलक, अर्विंद खोश, विपिंच अंद्रपाल, लाला लाशपत राय आदि ने भी कॉंग्रेस पर अपना प्रभाव जमाना शुरू कर दिया था चुकि कॉंग्रेस को उस समय तक ब्रिटिश सरकार ने राजनायतिक महत्व दे दिया था, इसलिए गरम दल और नरम दल के बीच रस्सा कशी शुरू हो गई सन 1907 में सूरत में हुए कॉंग्रेस अधिवेशन में दोनों दलों के बीच खुल कर संखर्ष हुआ काफी गरबड़ी के बाद गरम दल वाले पंडाल छोड़ कर चले गए अधिवेशन की कारवाई नरम दल वालू ने चलाई वहां उपस्थित 1600 प्रतेनिधियों में से केवल 900 गरम दल के साथ हो गए उन दिनों वंदे मातरम कहना कानूनी अपरात था मेदनीपूर बंगाल में एक कृषी प्रदर्शनी लगी थी उसमें एक लड़का कुछ पुस्तके लिए चिला रहा था हमारी मा के टुगड़े करने वाले अंग्रेजों के कालिकारणा में इस पुस्तक में पढ़िये और पुकारिये वंदे मातरम अचानक उस लड़के के अध्यापक वहां आ गए उन्होंने समझाया खुदीराम यह सब बंग करो जानते नहीं वंदे मातरम क्याना विद्रोह करना है खुदीराम बोला तो मैं विद्रोही ही सही आखिर कुछ देर बाद पुलिस ने उसे पकड़ लिया उसे पुलिस ने इतना पीटा कि वो लहु लुहान हो गया उस पर विद्रोह करने का मुकदमा चला परंतु उसके खिलाफ सुबूत ना थे आखिर जश ने उसे छोड़ दिया कुछ समय बाद मुझफरपुर के मैजिस्ट्रेट किंग्स फोर्ट की बग्गी पर बम फेंकने के अपरात के लिए खुदीराम बोस को फांसी की सजा दे दी गई खुदीराम बोस के बलिदान से सारा देश देहल उठा था बाल गंगाधर दिलक ने इस बारे में केसरी में कुछ तीखे अगरलेख लिखे बस ब्रिटिश सरकार को मौका मिल गया उस समय दिलक काल के संपा तक परांजबे की पैरवी करने बंबाई आये थे वहीं उन्हें होटल में गिरफतार कर लिया गया तिलक पर ततकाल मुकदमा चलाने की तैयारी की गई उन्हें ना जमानत पर छोड़ा गया और नहीं अपने बचाव में कहने के लिए वकील की सुविधा दी गई इस नाच की अदालत में जजज के साथ जो जूरी बैठी उसमें साथ योरोपियन और दो पारसी थे तिलक ने अपने पैरवी स्वैम करने का निश्चे किया इस मुकदमे में तिलक ने 21 घंटे 10 मिनट तक अपने उपर लगाए गए अभियोगों का उत्तर दिया उनकी बहस सुनकर अंग्रेज जजज तक घबरा गया किन्तु फैसला तो पहले ही तैह हो चुका था तिलक को 6 वर्ष की गैद और 1000 रुपे जुर्माने की सजा सुना दी गई फैसला सुनाने की बाद जश ने तिलक से पूछा आप कुछ कहना चाहते हैं तिलक ने इतना चाहा मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ, मैं जूरी के फैसले के बावजूर भी निर्दोश हूँ मुझे लगता है कि हम जिस उद देशे को प्राप्त करने जा रहे हैं वो मेरे सतंद्र रहने की बजाए, जेल में रहने से ज्यादा जल्दी पूरा होगा तिलक को दी गई इस सजा के खिलाफ देश भर में आंदोलन हुए ब्रिटिश सरकार का दमन चक्र चला, देश भर में किरफतारियां हुई, पंध्रा व्यक्ती मारे गए ब्रिटिश सरकार ने पूरे देश में आतंक पहलाने के लिए कई कानून बना डाले और भारत की स्वतंतरता को कुचलने के लिए दमन नीती तेश कर दी गई उधर विदेशों में भी भारतीय स्वतंतरता संग्राम की कतिविध्यों को तेश करने के प्रयत्न किये जा रहे थे इंग्लेंड में बैरिस्ट्री कर रहे शाम जी कृष्ण वर्मा ने भारत में हो रहे बिटिश सरकार के अत्याचारों का विरोध करने और भारत की वास्तविक स्थिती विश्व के सामने रखने के लिए सन 1905 में इंडियन सोसियोलोजिस्ट मासिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया था उन्होंने इंडियन होम रूल सोसाइटी की भी स्थापना की शाम जी कृष्ण वर्मा द्वारा खरीदे इंडिया हाउस भवन में रहने वाले भारतिय विद्यार थी ब्रिटिश सरकार का सिरदर्द बनने लगे इंडिया हाउस में शाम जी कृष्ण वर्मा से मदन लाल ठींगरा, विनायक दामोदर सावरकर आदी अनेक छात्रों ने देश भक्ती की दीक्षा ली सावरकर ने उन्हीं के मार्क दर्शन में 1857 क्रांती की वो प्रसिध पुस्तक लिखी, जिसमें उन्होंने सिध किया था कि 1857 की क्रांती स्वार्थी राजाओं द्वारा नहीं चलाई गए थी, बलकि वो राष्ट्र की स्वाधीनता का आंदोलन था धीरे धीरे शाम जी कृष्ण वर्मा ब्रिटिश सरकार की आँख का कांटा बन गए, उनका इंगलिंड में रहना मुश्किल हो गया, आखिर अफसर देखकर वो पैरिस चले गए, पैरिस में भी उन्होंने इंडिया हाउस की स्थापना की, और मदाम कामा तथा अन्य मित्र अधिवेशन में शामिल हुई थी, तभी से उनमें देश सेवा की लगन लग गई थी, जब वो 40 वर्ष की थी, अपना इलाज कराने इंगलेंड गई, वहाँ उनकी भेट शाम जी कृष्ण वर्मा से हुई, उनके कारिक्रमों से मदाम भीका जी कामा बहुत प्रभावित भीका जी कामा के भाषनों से ब्रिटिश सरकार चौक पड़ी, उन्हें गिरफतार करने का निश्चय किया गया, परन्तु इससे पहले ही मदाम भीका जी कामा पैरिस चली गई पैरिस में मदाम कामा की भेंट कई देशभक्त भारतियों से हुई, इन में प्रमुक थे लाला हर्दयाल, विनायक दामोदर सावरकर, शापुर जी सकलात वाला, विरेंदर चटोपाध्धाय आदी सन 1905 में मदाम कामा ने जिनीवा से वंदे मातरम नामक सापताहिक प्रकाशत किया, जिसमें भारत में अंग्रेजों के अत्याचारों के बारे में लेक छपते थे सन 1907 में मादाम भीखाजी कामा अमरीका गए और वहां भारत की स्वतंतता के बारे में भाशन दिये उन्होंने जर्मनी, स्कोटलेंड, पेरिस, लंदन, न्यू यॉक सभी जगा जाकर अंग्रेजों के खिलाफ भाशन दिये वो कहती, देश बंधुओ, अपने देश में अपनी स्थिती का ख्याल करो, रूस में देश भक्ती करने वाले वीर माने जाते हैं, अंग्रेज भी उन्हें देश भक्ती मानते हैं, और वही अंग्रेज हमें देश द्रोही और गुनैगार समझ कर सजा देते हैं, ये किसलिए? विदेशी शासन का सामना करना ही सच्ची देश भक्ति है गुलाम जीवन बेकार होता है सन 1908 में जर्मनी में विभिन्न देशों के 1000 समाजवादियों की परिशत हुई भारत की प्रतेनिधी बन कर मदाम भीकाजी कामा जर्मनी गई वहां सब देशों के राष्ट्रिय ध्वश भेराये गए इस मौके पर उन्होंने अंग्रेश सरकार के यूनियन जैक की जगा भारत का अपना राष्ट्ध्वश तयार करके भेराया इस राष्ट्वश में लाल, सफेद और हरे तीन रंग की आड़ी पट्टियां थी पहले लाल रंग की पट्टी पर कमल का फूल और साथ सितारे थे बीच वाली सफेद पट्टी पर वंदे मातरम लिखा हुआ था नीचे हरे रंग की पट्टी पर सूरे और अर्ध चंद्र का चिन्न था साथ सितारे सबतर्शी की याद दिलाते थे सूर्य और चंद्र हिंदू मुसल्मान की एक्ता के प्रतीक थे और वंदे मात्रम भारत की एक्ता का मंच था हमारे देश का पहला राश्चत्वज यही था मदाम भीखा जी कामा ने भारत के स्वतंतरता आंदोलन को विदेशों में प्रचारत करने का जो महान कार्य किया वो उनकी एतिहासित दिन थी लाला हर्दयाल जिन दिनों लंदन में पढ़ रहे थे वहां भाई पर्मानंद और सावर करके संपर्प में आए वो राष्ट्रिय आंदोलन में शामिल हो गए कुछ समय बाद जब वो भारत आए तो लाला लाशपत्राय के साथ काम करने का अपसर मिला उनके क्रांतिकारी विचारों के कारण शीक्र ही देश भर में उनका नाम तो हो गया लेकिन प्रिटिश सरकार उनके पीछे बढ़ गई आखिर वो देश छोड़कर पैरिस पहुँचे वहां उन्होंने सन 1909 में वंदे मातरम अखबार का संपादन कारे संभाल लिया पर अंग्रेज सरकार ने वहां भी उन्हें नहीं टिकने दिया तो वो अमरीका चले गए जहां उन्होंने भारतियों का नित्रत्व संभाल लिया उस समय तक भारत में एक्ता और राष्टी शेतना का पूरी तरह विकास नहीं हुआ था और अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीती अपना कर एक नई राजनीतिक संस्था मुस्लिम लीग को बढ़ावा देना शुरू कर दिया था इसका एक कारण ये भी था कि उस समय तक लोगों में भारत को एक राष्ट्र मानने की भावना पूरी तरह जागरित नहीं हो पाई थी कॉंग्रेस के सामने इसी जरूरत को पूरा करना एक चुनोती थी तरह ज़नी पना हो दे जरूरा करना वेफ ये दोगा पूरी तरह ज़ी थी झाल झाल